Hello everyone, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta Hawks Educational Institute. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे KOHLBERG THEORY OF MORAL DEVELOPMENT। इससे पहले मैं आप लोगों के साथ में कि मोरल डेवलपमेंट होता क्या है, जिसको हम बोलते हैं नैतिक विकास, और उसके क्या अवस्थाएँ होती हैं। पियाजे की थ्योरी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की। ये जो पियाजे की मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी थी, जिसको उन्होंने टू स्टेजेस में डिवाइड किया था, हेट्रोनोमस और ऑटोनोमस। तो देखिए, आप लोगों के साथ में ये जो पूरे वीडियो शेयर किए जा रहे हैं इसलिए किए जा रहे हैं ताकि आप लोगों के एग्जाम्स की तैयारी अच्छे से हो पाए। और जो बच्चे डी एड, बी एड या बी एल एड के बच्चे हैं, एम एड के बच्चे हैं, तो सबके लिए क्या है, एक अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। जो सी डी पी की तैयारी कर रहे हैं बच्चे सी टेट, एस टेट या यू पी टेट के लिए, तो उनके लिए भी अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो आप उस पर जाकर और भी वीडियोस देख सकते हैं जो कि इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं, इंपॉर्टेंट कंटेंट है आप लोगों के लिए। और जो बच्चे बी एड और एम एड कर रहे हैं उन लोगों के लिए भी क्या है, फुल फ्लैश ये आपके नोट्स हैं, आप इनको एज it is prepare कर सकते हो अपने एग्जाम्स के लिए। आज देखिए जो हम कोहलबर्ग की थ्योरी की बात करने वाले कि इसमें सबसे पहले हम जानेंगे कि कोहलबर्ग थे कौन, क्या उनका पर्सपेक्टिव था। और ये आपका C TET, U P TET, S TET, K V S, N V S, G triple S B, J B T, D Ed और डी एड और D El Ed are the same context में ही होते हैं ये लोग, ये जो कोर्सेज होते हैं। और B Ed, B L Ed, M Ed, U G C NET में भी इनफैक्ट ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है और सी डी पी में तो है ही। तो ये सभी बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आपने देखा। तो इसको आप ध्यान से देखें, समझें। और जो प्रीवियस वीडियोज़ हैं मोरल डेवलपमेंट की, उसके कुछ लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, तो वो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। बाकी आप प्लेलिस्ट पर जाकर भी उसको देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का video. KOHLBERG'S THEORY OF MORAL DEVELOPMENT, B Ed first year, childhood and growing up और चाइल्ड डेवलपमेंट, इनके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, और हमेशा ये एग्जाम्स में इसमें कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछा ही जाता है। कोहलबर्ग की थ्योरी मैं आप लोगों के साथ में टू पार्ट्स में डिवाइड करूंगी, क्योंकि एक ही वीडियो में ये सारा कुछ शेयर करना बहुत लंबा वीडियो हो जाता है, बच्चे वॉच भी नहीं करते इतना लंबा वीडियो। तो आज का जो वीडियो है उसमें हम कोहलबर्ग की थ्योरी जो है उसमें कोहलबर्ग के बारे में जानेंगे, क्या उनका इंट्रोडक्शन है। तो देखिए, introduction of KOHLBERG. Lawrence KOHLBERG was an American psychologist best known for his theory of stages of moral development, क्योंकि ये एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे और जो इनकी मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी उसके लिए सबसे ज़्यादा जाने जाते हैं। He served as a professor in the psychology department at the University of Chicago. तो शिकागो की जो यूनिवर्सिटी थी वहाँ पे ये कहते हैं एज अ साइकोलॉजिस्ट प्रोफेसर थे, ये साइकोलॉजी डिपार्टमेंट के अंदर थे। ही एक्सटेंडेड पियाजेस वर्क, यानी कि उन्होंने क्या है पियाजे के वर्क को बढ़ाया है। अब देखिए, मैंने आप लोगों के साथ में जो पियाजे की मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी शेयर की पहले, वो इसलिए की क्योंकि जो पियाजे के वर्क को ही कोहलबर्ग ने आगे एक्सटेंड किया था।
He felt that moral development is a slow process and evolved over time. यानी कि जो पियाजे, जो हमारे कोहलबर्ग हैं, उनका क्या मानना था कि जो मोरल डेवलपमेंट है यानी नैतिक विकास है, ये क्या है, एक स्लो प्रोसेस है, धीमी प्रक्रिया है और ये क्या है, वक्त के साथ विकसित होती जाती है। His six stages of moral development mirrors Piaget's early model. यानी कि जो उन्होंने सिक्स स्टेजेस दिए हैं, किन्होंने दिए हैं, कोहलबर्ग ने दिए हैं। तो सिक्स स्टेजेस जो हैं वो मिरर है पियाजे की थ्योरी का, यानी कि जो पियाजे ने थ्योरी दी थी उसका एक आप आईना इसको मान सकते हैं। अब देखिए अजम्पशंस दी हुई हैं, ASSUMPTIONS OF KOHLBERG'S THEORY OF MORAL DEVELOPMENT, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत की मान्यताएँ। तो क्या क्या मान्यताएँ हैं इसमें, सबसे पहला हम देख लेते हैं ये, humans are inherently communicative, capable of reasons and possesses a desire to understand others and the world around them. इसका क्या मतलब है कि जो ह्यूमन बींग्स हैं, यानी कि हम लोग जो है, इंसान जो है, वो क्या है, हम स्वाभाविक रूप से कम्युनिकेटिव हैं, यानी कि हम क्या है, हम दूसरों के साथ कम्युनिकेशन करते हैं, बातचीत करते हैं और किसी भी रीज़न को जानने के लिए हम क्या है, सक्षम हैं। और हमारे अंदर एक डिज़ायर होती है कि हम दूसरों को जानें और हमारा जो सराउंडिंग वर्ल्ड है, जो हमारे आसपास की दुनिया है, उसको भी हम अच्छे से जानें। नेक्स्ट है हमारा second point, the stage the stages of this model relate to the qualitative moral reasoning adopted by individuals. यानी कि जो मोरल डेवलपमेंट की जो स्टेजेस हैं जो कोहलबर्ग ने दी हैं, ये किससे रिलेट करती हैं, गुणात्मक नैतिक शक्ति से रिलेटेड करती हैं, जो कि हर कोई अडॉप्टेड बाय इंडिविजुअल्स, यानी कि जिसको हर कोई अडॉप्ट करता है। और ये क्या अजम्पशन है, ये कोहलबर्ग की, उनकी मान्यता है ये। नेक्स्ट है हमारा third point, Kohlberg's theory centers on the notion that justice is the essential characteristics of moral reasoning. यानी कि क्या कोहलबर्ग की थ्योरी क्या कहती है, कोहलबर्ग की थ्योरी की धारणा है कि जो जस्टिस है यानी कि न्याय है, वो क्या एक एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक है, वो आवश्यक विशेषता है मोरल रीजनिंग की, नैतिक तर्क शक्ति की। यानी कि एक बेसिकली हम कह सकते हैं अगर हम नैतिकता की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हम जस्टिस की बात करें कि क्या सही क्या गलत होना चाहिए। नेक्स्ट आता है हमारा fourth point, According to Kohlberg, someone progressing to a higher stage of a moral reasoning cannot skip stages. अब देखिए अकॉर्डिंग जो हमारे कोहलबर्ग है उनका क्या मानना है कि जो, जो उन्होंने सिक्स स्टेजेस दी हैं मोरल डेवलपमेंट की, अगर कोई प्रोग्रेस कर रहा है एक स्टेप से दूसरे स्टेज तक तो वो स्किप नहीं कर सकता। सपोज कि हमारी जो सिक्स स्टेज में फर्स्ट के बाद कोई अगर चाहे स्किप करना और थर्ड स्टेज पर डायरेक्ट जाना चाहे तो ऐसा नहीं होता है, उसको वो सिक्स स्टेजेस पूरी कंप्लीट करनी होती हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा fifth point, Kohlberg identified the family as the first source of value and moral development. यानी कि कोहलबर्ग क्या बताते हैं कि जो हमारी फैमिली होती है वो क्या है, हमारा फर्स्ट सोर्स है जिससे हमें वैल्यूज़ और मोरल डेवलपमेंट मिलता है। वहाँ पे हमारा नैतिक विकास होता है, हमारे मूल्यों का विकास होता है। सिक्स पॉइंट है हमारा, Kohlberg believed that individuals could only progress through these stages one stage at a time. यानी कि जो कोहलबर्ग है उनका मानना है कि कोई भी इंडिविजुअल है, यानी कि कोई भी व्यक्ति है, अगर वो इन स्टेजेस से गुजर रहा है तो वो एक बार में एक ही स्टेजेस पे आ सकता है। ऐसा नहीं है कि वो सिक्स स्टेजेस पे एक साथ हो, ये क्या है, वन बाय वन ये स्टेजेस आती हैं। सेवेंथ अजम्पशन है हमारे इस थ्योरी की, according to him human beings could neither skip stages nor return to any previous stage. यानी कि कोहलबर्ग का मानना है कि कोई जो, कोई भी व्यक्ति इन स्टेजेस को स्किप नहीं कर सकता और प्रीवियस स्टेज पे भी नहीं जा सकता। जैसे कि अगर सिक्स स्टेजेस हैं, अगर कोई सिक्स स्टेज पर है और वो फिफ्थ स्टेज पर जाना चाहता है तो ऐसा नहीं हो सकता है और ना ही वो उसको स्किप कर सकता है। तो हर एक स्टेज पे आपको first, second, third, fourth, fifth, six, हर एक स्टेज को आपको पार करना होता है। इसके बाद आपकी एट्थ अजम्पशन है एंड द लास्ट असम्पशन है ये, In order to understand the child's moral development, it is essential to analyze the structure of reasoning and thinking. यानी कि जो कोहलबर्ग है उनका क्या मानना है कि अगर आपको एक बच्चे के मोरल डेवलपमेंट को समझना है तो हमें ये भी समझना पड़ेगा जो उस बच्चे का स्ट्रक्चर क्या है रीजनिंग और थिंकिंग का, यानी कि वो बच्चा किस तरीके से सोचता है, उसकी तर्क वितर्क की शक्ति किस तरीके की है, उस तो उसी पे बेस करता है आपका मोरल डेवलपमेंट। तो ये है हमारी अजम्पशंस, कोहलबर्ग की थ्योरी की अजम्पशंस हैं ये जो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की हैं। और देखिए आप लोगों का जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है वो कोहलबर्ग की थ्योरी पे आता है। तो अगर आपकी थ्योरी आती है तो आपको सिर्फ स्टेजेस एक्सप्लेन नहीं करनी है, आपको कोहलबर्ग का इंट्रोडक्शन जैसे मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया है, उसके बाद में आप अजम्पशंस बताओगे, उसके बाद में आप थ्योरी बताओगे। और जो इसकी थ्योरी की सिक्स स्टेजेस हैं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ जल्दी शेयर करूँगी और उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दूंगी। तो मेरे साथ में आप बने रहिए इसी तरीके से, क्योंकि बहुत यूज़फुल वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाती हूँ जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स देख लेते हैं। और ये देखिए जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स होते हैं ये जो अभी आपने पढ़ा है उसी में से होते हैं, क्योंकि जो मेरे वीडियोस हैं वो इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों तरीके के बच्चों के लिए है। इंग्लिश में मेरा सारा कंटेंट है, बट मैं इसको हिंदी में भी एक्सप्लेन करती हूँ ताकि बच्चे जो हिंदी मीडियम से पढ़ रहे हैं उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। और अगर फिर भी किसी वर्ड में प्रॉब्लम आती है तो वो मुझसे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। तो देख लेते हैं हम डिफ़िकल्ट वर्ड्स में। सबसे पहले है हमारा इनहेरेंटली यानी स्वाभाविक। तो ये स्वाभाविक है तो इसमें से आ की मात्रा को आप हटा दें, स्वाभाविक आएगा यहाँ पे।
नेक्स्ट है हमारा कैपेबल ऑफ रीजंस, कारणों में सक्षम। थर्ड है हमारा पजेसेस अ डिज़ायर, इच्छा रखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वालिटेटिव यानी गुणात्मक। इसके बाद हमारा मोरल रीजनिंग, नैतिक तर्क शक्ति। सिक्स्थ है हमारा एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स, आवश्यक विशेषता या अनिवार्य लक्षण। प्रोग्रेसिंग नेक्स्ट है हमारा जिसको बोलते हैं प्रगति। एट्थ है हमारा प्रीवियस स्टेज यानी पिछला चरण। इसके बाद नाइन्थ है सोर्सेज ऑफ वैल्यूज, मूल्यों का स्रोत। टेंथ है हमारा एनालाइज द स्ट्रक्चर, संरचना का विश्लेषण। And the last is notion यानी धारणा। और ये सारे वर्ड्स कौन से हैं, जो अभी आपने पढ़ी है थ्योरी, इसी में से हैं सारे वर्ड्स। तो आई होप आप लोगों के समझ में आया होगा। तो आप इसको ज़रूर देखिए और जो प्रीवियस वीडियोज़ है उनको भी ज़रूर देखिए कि मॉरल डेवलपमेंट होता क्या है। क्योंकि देखिए मॉरल डेवलपमेंट पर अगर कोई थ्योरी आती है तो आपको मॉरल डेवलपमेंट के बारे में बताना है कि होता क्या है। उसके बाद में आप अगर मान लीजिए कोहलबर्ग पूछा गया है या पियाजे पूछा गया है, तो अगर पियाजे पूछा गया है तो उसमें पियाजे के बारे में बताओगे कि पियाजे कौन थे, क्या उनका सोच थी, और उसके बाद में उनकी थ्योरी बताओगे। इसी तरीके से कोहलबर्ग आता है तो कोहलबर्ग के मॉरल डेवलपमेंट के बारे में बताने के बाद आप कोहलबर्ग के बारे में बताओगे, फिर उनकी जो असम्पशंस और थ्योरीज हैं उसके बारे में बताओगे। तो इस तरीके से आपका एक पूरा क्वेश्चन बनता है, लॉन्ग क्वेश्चन होता है। कई बार क्या करते हैं बच्चे, सोचते हैं कि हम एग्जाम में दो तीन पेज का लिख कर आ जाए तो हो जाएगा। ऐसा नहीं होता है। आपको अगर एक क्वेश्चन आया तो उसमें फुल फ्लैश आपको लिखना होता है। तो चलिए आप लोग अपने एग्जाम्स की तैयारी कीजिए, इसको अच्छे से पढ़िए। नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही लेकर मैं आप लोगों के साथ में आऊँगी, तो मेरे साथ बने रहिएगा। चैनल को लाइक सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटेगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए थैंक यू, धन्यवाद।